हम देखते हैं कि gohan के सामने होजार खड़ा होता है और होजार के हमले की वजह से gohan कमजोर पड़ने लगता है। होजार जैसे ही gohan पे हमला करने जाता है, हम देखते हैं कि goku वहां पर बीच में आ जाता है और होजार के हमले को रोक लेता है। इसके बाद goku उससे कहता है, मेरे बेटे से दूर रहो, समझे? इस पे होजार कहता है,
तुम यहाँ पर।
इस पे फ्रीजा कहता है,
क्या ये भला जिंदा है?
इस पे गोरॉन कहता है,
ये वो नहीं है जो तुम समझ रहे हो, ये किसी और मल्टीवर्स से है, समझे?
होजार goku को देख के कहता है,
ओ, तो तुम अपने बेटे को बचाने के लिए आए हो।
इस पे vegeta भी कहता है,
gohan, मुझे पता नहीं था कि तुम जिंदा हो। अगर तुम जिंदा थे तो तुम इतने वक्त से आखिर कहाँ थे?
इस पे gohan कहता है,
मैं इसके बारे में बाद में बता दूंगा, ठीक है vegeta? लेकिन डैड, मुझे सच में यकीन नहीं होता कि ये आप हैं। आपको तो गिलगमेश ने मार दिया था। मैंने कभी सोचा नहीं था मैं आपसे दोबारा मिल पाऊंगा।
इस पे goku भी कहता है,
मुझे भी ये बात पता नहीं थी gohan कि मैं भी तुमसे कभी दोबारा मिल पाऊंगा, लेकिन मैं यहाँ पर किसी खास मकसद से आया हूँ।
इस पे gohan भी कहता है,
डैड, मैं भी किसी खास मकसद से यहाँ पर आया हूँ, मुझे गिलगमेश को खत्म करना है।
इस पे goku भी कहता है,
gohan, तुम अभी शायद उसकी ताकत का मुकाबला नहीं कर पाओगे।
इस पे gohan कहता है,
आप चिंता मत करिए डैड, मैं इतना भी कमजोर नहीं हूँ।
इस पे लॉक कहता है,
ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैंने इनकी ताकत महसूस की है और ये ताकत काफी अलग है।
इस पे होजार कहता है,
लगता है तुम सभी आपस में मिलके बहुत ही ज्यादा खुश हो, लेकिन बहुत ही जल्द मैं तुम्हारी इस खुशी को मातम में बदल दूंगा।
इस पे goku कहता है,
मैं एक बार अपने बेटे को खो चुका हूँ और दोबारा मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने दूंगा, बिल्कुल भी नहीं।
इस पे होजार कहता है,
तुम्हारे किसी भी बात का बोलने से मुझ पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता, समझे? तुम सब के सब यहीं पर मरोगे।
इसके बाद होजार goku पे अपना हमला करता है, लेकिन goku अपने इन्फिनिटी फॉर्म में होता है और वो उसके हमले को इजीली डॉज कर लेता है। इस पे होजार कहता है,
मैं तो भूल ही गया था तुम अपने इन्फिनिटी फॉर्म में कुछ ज्यादा ही ताकतवर होते हो, लेकिन फिर भी तुम मेरे सामने कमजोर पड़ने वाले हो।
इसके बाद होजार फिर से goku पे अपना अटैक करता है, लेकिन goku उसे एक जोरदार पंच मारता है और इसकी वजह से वो काफी दूर जाके गिरता है। इसके बाद होजार कहता है,
ये पहले तो ऐसा नहीं था, लेकिन ये अचानक ऐसा कैसे हो गया?
इस पे vegeta कहता है,
लगता है उस बेवकूफ को ये नहीं पता कि saiyans हर लड़ाई के बाद ज्यादा ताकतवर हो जाते हैं।
इस पे फ्रीजा कहता है,
ये इन बंदरों की स्पेशलिटी है, ये हर लड़ाई के बाद पिछली बार के मुकाबले और ज्यादा ताकतवर हो जाते हैं।
इस पे vegeta फ्रीजा से कहता है,
क्या बात है फ्रीजा, तुम्हें इससे जलन हो रही है।
इस पे फ्रीजा कहता है,
तुम बेवकूफ vegeta, तुम मुझसे भला इस तरीके से बात कैसे कर सकते हो? भूलो मत, मैं भी ये गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन हूँ, समझे?
इस पे vegeta कहता है,
बेवकूफ फ्रीजा, तुम कभी भी इस पद के लायक नहीं हो और तुम कैकरोट की जगह कभी नहीं ले सकते, ये तुम्हारी गलतफहमी है।
इस पे फ्रीजा कहता है,
तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने ये कहने की हिम्मत कैसे की?
ये कहने के बाद फ्रीजा vegeta पे अपना अटैक करने जाता है, लेकिन लॉक बीच में आ जाता है और वो फ्रीजा को एक जोरदार पंच मारता है, जिससे कि फ्रीजा थोड़ी दूर जाके गिरता है। इस पे लॉक कहता है,
तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा कि तुम इन सब मामलों से दूर रहो, क्योंकि तुम्हारा इन सब से कोई भी लेना देना नहीं है।
इस पे फ्रीजा कहता है,
तुम्हें अपनी ताकत पे बहुत ही ज्यादा घमंड है ना, बहुत ही जल्द मैं तुम्हारा ये घमंड तोड़ दूंगा।
इसके बाद होजार खड़ा हो जाता है और कहता है,
लॉर्ड गिलगमेश ने जैसा सोचा था तुम तो उससे पहले ही काफी ज्यादा ताकतवर हो रहे हो, लेकिन ये अच्छा है क्योंकि वो भी बिल्कुल यही चाहते हैं।
इस पे goku कहता है,
तुम इन सब चीजों के लिए काफी पछताने वाले हो।
इस पे होजार कहता है,
बेवकूफ मॉर्टल, तुम्हें जरा सा भी अंदाजा नहीं है कि तुम क्या बोल रहे हो, अभी तो ये सिर्फ शुरुआत है।
इस पे goku कहता है,
अब इसका आखिर मतलब क्या है?
इस पे होजार कहता है,
तुम्हें सब पता चल जाएगा।
ये कहने के बाद होजार goku पे अपना हमला करता है और उन दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। होजार अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल कर रहा होता है, लेकिन goku उसके सारे हमले को अवॉइड किए जा रहा होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि गिलगमेश अपने किले में बैठा होता है और कहता है,
मैंने ये वाकई में नहीं सोचा था कि ये इतनी जल्दी आ जाएगा।
इस पे फू कहता है,
क्या ये यहाँ पर आ गया?
इस पे गिलगमेश कहता है,
क्या हुआ, क्या तुम्हें उसे देखकर डर लग रहा है?
इस पे फू कहता है,
नहीं, मैं इस बारे में नहीं सोच रहा। मैं ये सोच रहा हूँ कि तुमने जिस वॉरियर को भेजा है, क्या वो वाकई में उसका सामना कर पाएगा?
इस पे गिलगमेश कहता है,
मैं भी यही देखना चाहता हूँ कि वो मेरे कितने वॉरियर्स का सामना कर पाता है। और वो लॉक, वो भी यहीं पर है। ये तो काफी अच्छा है, मैंने जितना सोचा था ये तो उससे भी काफी जल्दी हो रहा है।
इसके बाद हम देखते हैं कि goku उधर होजार से फाइट कर रहा होता है। होजार अपने कई सारे हमले को goku पे करता है, लेकिन वो उसे छू भी नहीं पाता। इस पे होजार कहता है,
ये तो काफी अलग है, इसमें तो काफी बदलाव आ चुका है, मैं तो इसे हाथ भी नहीं लगा पा रहा हूँ।
तभी gohan कहता है,
डैड, उसके अटैक से सावधान रहिएगा क्योंकि वो आपकी ऊर्जा को सोख सकता है।
gohan थोड़ा कमजोर पड़ता है। इस पे goku कहता है,
gohan, क्या तुम ठीक हो?
इस पे gohan कहता है,
हाँ डैड, मुझे थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन मैं ठीक हो जाऊंगा।
इस पे goku कहता है,
ठीक है gohan, तुम अपना ध्यान रखो और इन सबको तुम मुझ पर छोड़ दो।
इस पे होजार कहता है,
ऐसे तो सब कुछ फिर इसके हाथ में हो जाएगा, मुझे किसी भी तरीके से उस पर हमला करना होगा।
इस पे गोरॉन कहता है,
लगता है होजार भी उसके सामने कमजोर पड़ रहा है।
इसके बाद हम देखते हैं कि goku उस पे अपना हमला करता है, जिससे कि होजार किसी तरीके से डॉज कर लेता है। इस पे फ्रीजा भी कहता है,
मुझे तो लगा था कि ये लॉर्ड गिलगमेश का खास वॉरियर है और इसमें कुछ खास बातें होंगी, लेकिन ये तो बहुत ही ज्यादा कमजोर निकला।
इस पे गौरॉन कहता है,
फ्रीजा, तुम इतने जल्दी इस लड़ाई का फैसला नहीं कर सकते, क्योंकि लड़ाई अभी भी चल रही है, समझे? अभी ये लड़ाई खत्म नहीं हुई है।
इस पे फ्रीजा कहता है,
क्या तुम अंधे हो? तुम्हें नहीं दिखता? ये लड़ाई वो नहीं लड़ सकता, वो बेवकूफ भी उस बंदर के सामने कमजोर पड़ रहा है।
इसके बाद हम देखते हैं कि goku होजार पे अपना एक पंच करता है, जिससे कि होजार काफी दूर जाके गिरता है। तभी goku उसके पास जाता है और उससे कहता है,
मुझे इन सब छोटी मोटी लड़ाइयों में कोई भी दिलचस्पी नहीं है, मुझे बस फू चाहिए।
जैसे ही goku ये बात कहता है, हम देखते हैं कि होजार goku पे अचानक से हमला कर देता है और वो उसे छूने में कामयाब हो जाता है। इस पे gohan कहता है,
नहीं डैड।
इस पे फ्रीजा कहता है,
क्या उसने ये कर दिया? लेकिन क्या इससे सच में वो कमजोर पड़ेगा?
इस पे goku कहता है,
इसने ये क्या किया? मुझे अपने अंदर कुछ बदलाव महसूस हो रहे हैं, क्या मेरी ताकत कम हो रही है?
इस पे होजार कहता है,
<laughs> अब तुम भी वही महसूस करो जो तुम्हारा बेटा महसूस कर रहा है।
इस पे goku कहता है,
अच्छा, तो तुम्हें सच में ऐसा लगता है कि तुम ये कर सकते हो?
goku के ये कहने के बाद वो अपनी पावर को और भी ज्यादा अप करता है। होजार उसे देख के घबरा जाता है और कहता है,
क्या ये नामुमकिन है? उसे तो कमजोर पड़ना चाहिए था, लेकिन वो और भी ज्यादा ताकतवर हो रहा है। ये भला कैसे मुमकिन है? वो अपनी ताकत कैसे बढ़ा पा रहा है?
इस पे goku कहता है,
तुम्हारा ये बेकार का पैतरा मुझ पर काम नहीं आने वाला, समझे? क्योंकि मैं इन सब चीजों से बहुत ही आगे निकल चुका हूँ।
goku के ये कहने के बाद हम देखते हैं कि होजार दोबारा से goku पे अपना हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन goku उसके हमले को इजीली अवॉइड कर लेता है और उस पर अपना एक जोरदार हमला करता है, जिससे कि वहां पर एक काफी बड़ा धमाका होता है और उसी के साथ goku अपने कामेहामेहा से उस पर अटैक कर देता है और इसकी वजह से हम देखते हैं कि होजार मारा जाता है। इस पे फ्रीजा कहता है,
क्या उसने वाकई में उसे मार दिया? तुमने देखा, उस बेवकूफ बंदर ने उसे खत्म कर दिया।
इस पे goku कहता है,
अब मुझे सीधे सीधे बताओ कि वो आखिर कहाँ है।
इस पे फ्रीजा कहता है,
ये भला तुम कैसी बेवकूफों वाली बातें कर रहे हो?
मुझे कैसे पता होगा कि वो कहाँ है?
तभी हम देखते हैं कि वहां पर अचानक से गिलगैमिश आ जाता है और goku उसे देख के कहता है,
तो आखिरकार तुम आ ही गए।
इस पे gohan भी कहता है,
डैड मैं इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। इसने जो किया है इसे उन सब की सजा जरूर मिलेगी।
इस पे goku कहता है,
gohan तुम चिंता मत करो, हम दोनों मिलकर इसे खत्म करेंगे।
इस पे गिलगैमिश कहता है,
क्या बात है, तुम बाप बेटे एक साथ मेरा सामना करोगे? चलो देखते हैं तुम में से पहले कौन मरता है। <laughs>